हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई चैनल, तोडें वी विल गूइंग टू सॉल्व क्लास सेवेंथ मैज फ्रॉम एमेल अगरवाल चैप्टर एट परसेंटेज एंड इट्स एप्लिकेशन्स एक्सरसाइज 8.3 फ्रेंड्स, इस चैप्टर में हम प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में पढ़ेंगे, तो आएए पले हम समझते हैं कि प्रॉफिट एंड लॉस होता क्या है, ठीके, तो देखिए, प्रॉफिट क्या होगा, जब हम किसी सामान को खरीदते हैं, माले जिए 5 रूपीज में आप तो अब हमारा प्रॉफिट होगा, यानि कि 5 रूपे में माले जिए आपने एक पेंसिल खरीदा, आठ रूपे में आपने अपने फ्रेंड्स को बेज दिया, ठीके, तो यहां क्या होगे, आपका फायदा हो गया, यानि कि आपको प्रॉफिट हो गया, ठीके, इसी तरह से, मालो आपने 5 रूपीज में खरीदा, और उसे आप अपने फ्रेंड्स को 2 रूपीज में देरो यो, ठीके, तो यहां आपको क्या हो गया, लॉस हो जाएगा, ठीके, तो अब आप समझ गए होंगे, अगर हमारा सेलिंग प्राइस बढ़ा होगा, ठीके, तो हमें प्रॉफि है न, तो प्रॉफिट इक्वल टु क्या होगा, प्रॉफिट हमने क्या का, BossP, यह बढ़ा होना चाहिए CP का है न, सेलिंग प्राइस अगर CP से बढ़ा है, तो हमें प्रॉफिट होगा, यानी कि आप सिम्पल याद रखना कि अगर सेलिंग प्राइस किसी सामान का बढ़ा है ठीके तो हमें profit होता है ठीके तो यहाँ पर हम यहीं तो इसे क्या करेंगे लिखेंगे selling price minus cost price ठीके यह हमारा profit हो गया अब इसी तरह से अब हम loss को लिख लेते loss का formula होगा तो loss में मैंने क्या आखा cost price बढ़ा होगा ठीके यहां cost price में से हम selling price को minus कर देंगे तो यह हमारा loss निकल गया अब हमारा second इसमें इसी आगे इस chapter में question आते है profit percentage निकालना loss percentage निकालना है जैसे कि मैंने बोला जैसे 5 रूपीज में आपने खरदा 8 रूपीज में बेच दिया तो 8 रूपीज में आपने जो बेचा ठीके तो आपको कितने cost price into 100 इसका हो गया percent इसी तरह से loss percent loss का percentage हम निकालेंगे तो loss percentage में हम लिख देंगे loss loss भी हमारा किस पर हो रहा है तो यहां जाएगा cp into 100 इसी तरह से लूपीज में profit उपर लिखना है और नीचे cp into 100 100 उपर आ गया इसी तरह से loss percent में यहां जैसे profit percent में profit उसके जगा लॉस लिखती जोर सा सेम होगा ठीके चलिए इसी में एक चीज और एक formula और ध्यान में रखना अगर आपको मालने जैसे किसी question में एक से अगर किसी price आपके पास है और हमें selling selling price निकालना है तो इसके लिए हम formula क्या लिखेंगे तो देखिए इसका प्रियाद रखना selling price निकालना होगा तो कैसे लिखेंगे तो इसका हो जाएगा हमारा cost price इंटू 1 plus profit by 100 इसी तरह से SP यह कब निकालेंगे जब हम profit दिये हुआ है profit percent आपका दिया होगा इसी तरह से SP हम loss के लिए निकालेंगे तो loss में यह 1 minus आ जाएगा यह तो आगे जब solve करेंगे questions तो आपको समझ में आ जाएगा तो इन formulas को आप हमेशा याद रखना बस दियान में रखना SP बड़ा है तो profit होगा ठीक है SP अगर छोटा है तो loss होगा और profit percent loss percent profit percent profit by CP into 100 loss percent पे loss by CP into 100 परसेंट ठीक है अगर profit percent दिया हुआ है question में यह लिखते हैं इसी तरह से अगर loss percent दिया है तो यही सेम लिखेंगे loss percent पे 1 minus होगा ठीक है तो चलिए अब हम exercise 1.3 का first question देखते हैं शुरू करते हैं तो question number one हमारा का आता है आप इसके लिए प्लीज अपनी book साथ में रखना यह कर रहा है रोहन bought a calculator for rupees 760 and sold it for 874 find his profit and profit percent ठीक है मतलब उसने 760 rupees में calculator खरिदा तो यह हमारा calculator का cost price हो गया जो bought होता है वो हमारा cost price होता है CP ठीक है ज्यादा में बेच रहा है यानि कि selling price big है तो selling price big है तो profit निकालने और question में दे भी रखा है profit and profit percent निकालने है ठीक है तो चलिए इसे अब हम short करते हैं तो पहले जो दे रखा है हम वो लिख लेते हैं ठीक है तो जो हमारा given है देखे फर्मूलेक हो गया तो लिखिए CP cost price हो गया CP of a calculator equal to rupees 760 ठीक है अब हमारा selling price भी ते रखा है तो selling price को हम SP बोलते हैं short में तो SP of a calculator यह हमारा है rupees 874 इसका हमें profit निकालना है ठीक है ऐसे यह भी लिख सकते हैं SP बढ़ा है SP CP से बढ़ा है तो हमारा profit ही निकले का question में भी दे रखा है clear profit निकलना अगर question में profit नहीं निकालने के दे रखा है पूछ रहा है कि profit या loss क्या होगा तो वहाँ आप ध्यान देना SP बढ़ा है तो profit निकालेंगे तो यह हम profit निकाल देंगे ओके 874-760 तो यह हमारा हो गया रूपीज 140 तो हमारा profit हो गया 140 अब हमें profit percent भी निकालने है तो अब यहाँ लिखिए profit percent equal to और profit percent का formula क्या आपने बताया था profit by CP into 100% तो यहीं हम यहाँ लिखेंगे profit by CP into 100% तो profit अमारा कितना है 114 तो आगया 114 by CP 760 है 760 into 100% है ना तो यहाँ देखिए 0 से 0 divide हो गया 2 510 और 2 से 70 60 divide कर देंगे तो यह हमारा हो जाएगा 38 अब 38 3100 तो यह हो गया 3 515 यानि कि 15% यह हमारा answer हो गया ओके आईए question number 2 देखते है देखे question 2 बोल रहा है किर्ती bought a sari for rupees 2500 and sold it for 2300 find her loss and loss percent अब यहाँ देखे 2500 में उसने खड़ीदा यानि कि CP 2500 है और यहाँ बेचा उसने 2300 में तो यहाँ तो loss में बेच रहा है यह कम है selling price छोटा है तो हम loss निकालेंगे और loss ठीके और question में देखी रहा है loss and loss percent निकालना है तो पहले जो given है हम उसे लिख लेते हैं तो लिखिए cost price of sari तो CP हमारा है rupees 2500 selling price of sari selling price of sari है rupees 2300 तो अब हमें loss निकालने हैं तो loss equal to CP minus SP अब देखिए अगर मान लीज़े आप भूल जा रहें CP minus SP यह loss का formula तो कैसे हम देखेंगे तो यहाँ देख लिए यहाँ जो big number से ही तो हम छोटे को minus करतें तो big हमारा 2500 है और यह CP है तो हम CP पहले लिखतेंगे और उसमें SP को minus कर देंगे तो ऐसे भी आप रखेंगे तो याद रहेगा तो हो गया हमारा 2500 minus 2300 तो यह हमारा हो गया इसे minus कर दीज़े तो कितना हो जाएगा 5 में से 3 200 रूपीज 200 यह हमारा हो गया अब हमारा करा है कि loss percent तो लिखेंगे loss percent इसका formula लिख देंगे तो यह होगा loss by CP into 100 percent ठीक है तो loss हमारा कितना हुआ 200 का loss हो रहा है तो 200 और CP है 2500 into 100 percent तो दोनो 0 से 2 0 काट दीजे 25, 4,200 होता है sorry 25, 8,200 यह ना तो यह हमारा हो गया 8 यहां आ गया 8 percent तो यह हमारा equal to 8 percent इसका answer हो गया ठीक है आईए question number third देखते हैं question 3 यह हमारा question पूछा जा रहा है question में कह रहा है tell what is profit or loss in the following transaction एक transaction हो रहा है जिसमें profit loss बताने है कि profit हो रहा है यह loss also find profit percent और loss percent इनीच कि अगर आपको profit हो रहा है तो profit percent निकालने है loss हो रहा है तो loss percent ठीक है फास्ट है gardening shears shears gardening shears bought for rupees 250 and sold for 325 250 में खरीद रहा है 325 में बेच रहा है तो यहां देखिए CP से बढ़ा है SP हमारा बढ़ा है selling price तो profit हो रहा है तो यहां profit and profit percent found करेंगे तो चली लिख देंगे profit profit equal to SP minus CP यह formula हो गया है हमारे तो और हमारा SP क्या कर रहा है question में SP हमारा है 325 तो फिर हम यहां यह लिखेंगे equal to 325 minus 250 तो इसे minus कीजिए तो आगे हमारा रूपी 75 ओके अब हमें profit percent निकालने हैं तो निकाल लेंगे profit percentage profit percentage equal to profit percentage equal to profit by CP multiply hundred percent तो profit हमारा 75 है यह लिखतेंगे 75 by CP 250 है इन्टू hundred percent है तो 0 से 0 कटके है ठीके 25 फाइब जार 75 तो equal to अमारा हो गया sorry sorry 25 तिरी जार है तो तिरी टेंचार 30 यानि की 30 percent इसका answer हो गया अब इसका बी पार्ट देख रहे हैं बी पार्ट में क्या कर रहा है बी में बोल रहा है a cert bought for rupees 250 and sold at rupees 150 कराके cert 250 rupees में खरीदा है और उसे sale किया 150 अब यहां देखे 250 में हम खरीद रहे हैं जादा है और 150 में sale कर रहे हैं अब बी कौन है तो हमारा cost price बढ़ा है तो जब cost price बढ़ा होगा तो क्या बता है हमने कि तब हम loss निकालते हैं तो यहां मारा पले जो given है आप वो लिख दीजिए तो लिखेंगे CP of a cert CP of cert है रूपीज 250 ओके और selling price क्या है selling price of a cert equal to रूपीज 150 ओके तो हमारा यहां तो clear है कि loss हो रहा है selling price छोटा इसलिए loss हो रहा है तो इसलिए हम loss निकालेंगे तो loss equal to क्या होता है CP minus SP CP हमारा 250 है minus 150 equal to minus गया रूपीज 100 अब हम इसका loss percent निकालेंगे तो loss percentage equal to फर्मूला तबलन हो गया आपको loss by CP into 100 percent तो गया हमारा loss कितना है loss हमारा 100 है तो 100 by CP है 250 into 100 percent 0 से 0 डिफाइट 25 फोर जार हंडे फोर तेंजार 40 यह हमारा अंसर हो गया 40 percent अब question number 4 है यह देखिए question 4 का रहा है राजिंदर बौट वन अल्मीरा फोर रूपीज 4800 है ना 4800 में उसने एक अल्मीरा खरीदा अधर दा फोर 3640 अब देखिए हम दो अल्मीरा उसने खरीदा है ना राजिंदर ने तो अल्मीरा खरीदा एक का कोस्ट 4800 है दूसरे का 3640 है he sold the first अल्मीरा at a gain of 13 and 1 by 3 percent ठीक है अल्म में उससे लॉस हो रहा या या गेन यानय की इसमें बताना है कि प्र प alelus या लॉस भूआ कहरीदा एकको समें प्रॉफिट में बेचा एक को ल्मीरा है बेचा पहले से दो अल्मीरा है ख़रीदा तो चाली को हम टोटल सिपी निकालेंगे उसके बाद हम सेंलिंग प् तो लिखिए CP of first almira equal to rupees 4800 4800 first almira का cost है इसी तरह से CP of second almira यह है rupees 3640 का तो अब हम यहाँ पे दोनों का cost add कर देंगे तो लिखेंगे total CP equal to इन दोनों को plus करेंगे तो यह हमारा हो गया rupees 4800 plus rupees 3640 यह हमारा हो गया rupees यह से plus कीज़े 1444 और यहाँ आगया 8 यहना 8440 अब हमारा profit percent दिये हुआ कितना फैदा हो रहा कि गेन कितना हो रहा है उसे तो वो है 13 and 1 by 3 percent तो पहले लिख दिजे profit on first almira तो कितना हो रहा है 13 and 1 by 3 percent तो यह हमारा हो गया 13,39 1 by 40 40 by 3 percent अब यहाँ देखे total CP हमारा हमारा पाद CP आ गया और profit भी दे रखा है selling price नहीं दिया है तो हम पले selling price निकालेंगे है ना तो लिखेंगे selling price of first almira equal to है ना तो यहाँ पह फर्मूला लिखेंगे CP into 1 plus P by 100 यह ना plus क्यों क्यों क्योंकि profit हो रहा है इकको तो equal to अब देखेंगे अब CP हमारा total कि निकला है 8440 यह ना तो यह हमारा total sorry total CP है बढ़ हमें first almira का सू करना है तो first almira तो 4800 का है तो यहाँ यही लिखेंगे 4800 into 1 plus और profit कितना है 40 by 3 और यहाँ P by 100 percentage का है 100 तो यहाँ लिखेंगे 40 by 3 into 100 तो यह हमारा हो गया 4800 into अब यहाँ देखें 0 से 0 कट गए ठीके तो यह हो गया 4 by 1 plus 4 by 30 अब यहाँ प्रेक्शन में आगे अब यहाँ देख लीजिए 2 तो यहाँ देख लीजिए 2 तो यहाँ देख लीजिए अब यह फ्रेक्शन में आ गया तो यहाँ फ्रेक्शन में पहले से सॉल्व कर लेंगे तो पहले लिखेंगे 4800 और यह 15 बंचार 15 इस वरी 15 से नीचे कुछ नहीं है तो दिवाइड किए 15 15 बंचार 15 यानि कि 15 प्लस 15 से 15 दिवाइड किए 1 15 तूजार 30 तो यहाँ गया 2 बाई 15 तो गया इक्वल टू 4800 इन्टू 15 प्लस 2 17 17 बाई 15 तो यहाँ देखें 15 से 4800 दिवाइड कर देंगे तो यह मारा दिवाइड हो जाएगा 14 तरी जाएड 0 आ गया तो यहाँ जाएगा 2 एंड 0 ठीके 320 मल्टिप्लाई 320 मल्टिप्लाई 17 तो इक्वल टू 320 इन्टू 17 अब इन दोनों को मल्टिप्लाई कर दिजिए तो यह हमारा हो जाएगा 0 का पहले यहाँ 0 लिख लेंगे 17 तूजा 34 4 आ गया 17 तूजा 51 और उसका कैरी उसमें हम चोड देंगे फिरी तो यह हमारा हो गया 54 रूपीस 5440 ठीके यह इसका हमारा सेलिंग प्राइस फर्स्ट अल्मीडा हो गया अब हम सेलिंग प्राइस सेकेंड अल्मीडा का निकालेंगे तो आईए अब हम लिखते हैं फर्स्ट अल्मीडा हो गया तो लिखेंगे S P selling price of second almira equal to इसमें हमारा formula क्या आजाएगा selling price of इसमें minus करेंगे क्योंकि हाँ loss percent दिये हुआ है ठीक है second का तो अब हम लिखेंगे C P into 1 minus loss by 100 ठीक है तो इसका हमें C P दे रखा है 3640 into 1 minus loss by 100 ठीक है तो अब यहाँ इसे solve कीजिए 3640 into यह हो गया LCM 100 100 divided 100 उपर multiply किया तो 100 ही आया 100 minus यह हो गया divided 1 15 by 100 ठीक है तो आगया 3640 into 100 मैंसे हमने 15 minus करेंगे तो कितना होगा 85 हो जाएगा 85 by 100 0 से 0 हमने divide कर दिया तो कितना है अब 5 तू जार 10 5 से 85 हो गया 17 टाइमस में अब 2 से इससे हम divide कर देंगे तो 2 1 2 2 8 2 16 फिर 2 2 2 2 4 8 182 into 17 यह आगया रूपीज 3094 ठीके तो फर्स्ट आल मीरा का हमारा SP सेलिंग प्राइस निकल गया सेकेंड बाल मीरा का सेलिंग प्राइस आगया तो अब हम टोटल सेलिंग प्राइस निकलेंगे ठीके तो लिखिए इसलिए टोटल SP क्योंकि एक पे प्रोफिट होड़ा एक पे लॉस होड़ा तिसलिए हमने दोनों का सेलिंग प्राइस आगया निकला अब हम सेलिंग प्राइस दोनों का निकलेंगे एक साथ कर देंगे टोटल करेंगे तो दोनों को प्लस कर देंगे तो फर्स्ट आल मेरा का सेलिंग प्राइस आया था तो 5440 तो वही हम यहां लिखेंगे रूपीज रूपीज 5440 प्लस रूपीज 3094 है ना तेसे हम अड़ करेंगे तो आ जाएगा हमारा रूपीज 8534 ठीक है और टोटल पहले निकाल रखा हमने तो भी आहां मैं लिख देती हूँ किलियर हो जाएगा टोटल सीपी इक्वल तो देख्ये टोटल सीपी हमारा कितना हुआ है टोटल सीपी हमारा है 8440 ठीक है तो यही हम यहां लिखेंगे टोटल सीपी रूपीज 8440 ठीके, अब यहां आप ध्यान दीजें, total SP, selling price है 8534, cost price है 8440 तो selling price हमारा वीग है, तो वही हम यहां लिखेंगे, selling price greater than cost price जब सेडिंग राइस बड़ा होता तो हमेरे क्या होता है फ्रोफित होता है तो अब हम प्रोफित यहां निकाल देंगे प्रोफित इकवल टू एट फाइफ थिरी फोर रूपीज माइनस रूपीज एट फोर फोर जीरो यह आ गया मैनस करेंगे तो रूपीज 94 तो यह हमारा इसका आंसर हो गया तो आईए अब हम question number 5 चेक करते हैं तो 5 में हमारा कड़ा है इनफ फरनीचर shop 24 table वर बॉट at the rate of rupees 450 per table यहां ध्यान देना कि 1 table का cost 450 है और shop में 24 table खरीदा है तो 1 का rate दिया है तो हम 24 table का CP निकालेंगे then the shopkeeper sold 16 of them at rate of rupees 600 per table और उसे shopkeeper sold करता है 16 table को 24 जो उसने खरीदा उसमें से 16 को वो sale कर रहा है तो 1 table 600 में sale कर रहा है तो 16 total sale किया तो यहां भी हम selling price 16 table का निकालेंगे 16 multiply 600 कर देंगे 1 का दिया है तो है ना सेलिंग प्राइस 16 का आप का रहा है remaining at the rate of 400 per table आप का रहा है कि जो 24 खरीदा उसमें से 16 तो sell कर दिया रूपी 600 में और जो बच गया यानि कितने बच गया 24 माइनस 16 तो 8 बच गया तो वो जो बच गया table उसे वो 400 per table तब यहां भी 1 table का बचे हुए में से जो remaining tables है उसमें से 1 का cost selling price दिये हुआ है तो हम फिर पचे हुआ का निकालने हैं यानि 8 बच रहे हैं तो 8 को हम 400 से multiply करेंगे then find his gain और loss percent और उसके बाद हम total SP CP निकालने के बाद हम gain या loss क्या होगा वो देखेंगे और उसका percentage भी निकालने है तो चलिए अब हम इसे solve करते हैं question number 5 तो ये का रहा है question 5 में पहले तो हमारा दे रहा है CP of one table दे रखा है तो पहले लिख लेंगे CP of one table equal to rupees 450 ठीक है और total उसने कितना है 24 table है खड़िदा है तो फिर हम लिखेंगे इसलिए CP of 24 table equal to 24 into 450 है ना तो equal to हो गया हमारा रूपीज इस तो बन मल्टिप्लाई कीजे तो आजाएगा 10,800 ठीक है अब हम one table का निकाल लिए अब हम selling price निकेंगे तो SP of one table one table का selling price कितना है ये हमारा रूपीज 600 है ना और उसने 16 table sell किया है तो अब लिखेंगे इसलिए SP of 16 table equal to 16 into 600 तो 16 इसलिए हमारा हो गया रूपीज 9,600 ठीक है अब हमें remaining table पूछ रहा है तो पहले तो हम निकालेंगे remaining table कितने हैं तो लिखेंगे remaining table equal to total 24 है उसमें 16 उसने पहले sell कर दिया तो माइनस किया तो बच गया 8 table तो remaining 8 है और इस remaining में 1 का cost दे रखा है तो selling price निकाल देंगे selling price of 8 table equal to 8 into 1 का 400 है तो 4 से multiply करतीजे तो यह हो गया रूपीज 32 हन्डेड है ना अब हम total अब देखें selling price हमारा निकल गया 16 table का 8 table का ठीक है तो अब हम इन दो selling price है तो दोनों का हम add 1 कर लेंगे तो total add कर देंगे तो लिखिए total SP equal to है ना तो पहला हमारा 9600 है तो रूपीज 9600 प्लस रूपीज 3200 ठीक है इन दोनों का add कीजिए तो आगे हमारा 208 और यह हो गया 12 12800 अब यहाँ देखे यहाँ हमारा total selling price हो गया 800 ठीक है और हमारा cost price है total 10800 ठीक है तो selling price 12000 है यह 10000 है cost price यानि कि हमें profit हो रहा है ठीक है तो इसलिए हम लिखेंगे चुकि SP greater than CP तो इसलिए हम क्या लिखें लिंक आ लेंगे SP बढ़ा होता तो profit होता है तो profit equal to है ना profit कितना हो गया profit हम sorry SP हमारा है total 12 rupees 12800 minus rupees 10800 ती से minus की जैती है हमारा answer हो गया rupees 2000 ठीक है तो यह इसका answer हो गया selling price